और पतलू दो अच्छे दोस्त थे। वे एक छोटे से गांव में रहते थे जहां सभी लोग एक दूसरे को जानते थे और एक दूसरे की मदद करते थे। मोटू बहुत मेहनती और दिल से अच्छा था जबकि पतलू थोड़ा नादान और शरारती था। दोनों के बीच मजेदार और खुशनुमा दोस्ती थी। एक दिन मोटू और पतलू अपने गांव से थोड़ी दूर जंगल में घूमने चले गए। वे जंगल को बहुत पसंद करते थे क्योंकि वहां उन्हें खूबसूरत नज़ारे और दिलचस्प जानवरों को देखने को मिलते थे। जब वे जंगल में घूम रहे थे तो उन्हें एक ऐसा जानवर दिखाई दिया जो कि उन्हें अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा था। वह जानवर बहुत ही अद्भुत और रंगीन था। उसकी आंखें हरी-हरी थी और उसकी बालें नीली थी। वह बहुत ही दिलचस्प और खूबसूरत था। मोटू और पतलू को देखकर वह उनके पास आया और उनसे बोला, नमस्ते, मेरा नाम मैजिक जानवर है। मुझे आप दोनों की मदद चाहिए। मेरे पास एक जादुई जंगल है जहां बहुत सारे जादुई और रहस्यमय चीजें हैं। क्या आप मेरी मदद कर सकते हो? मोटू और पतलू ने उससे हाँ कह दिया और उसकी मदद करने को तैयार हो गए। मैजिक जानवर ने मोटू और पतलू को अपने जादुई जंगल में ले जाया और वहां जादुई चीजों के बारे में बताया। वे जंगल में बहुत सारे रहस्यमय और जादुई चीजें देखने को मिली। उन्होंने अपनी दोस्ती को और भी मजेदार बनाने के लिए अनेक जादुई प्रयोग किए। मगर एक दिन एक विलेन जादूगर उनके जंगल में आ गया और उनकी खुशियों का खजाना चुरा लिया। मोटू और पतलू ने यह सुनकर बहुत दुखी हुए। मैजिक जानवर ने उनसे प्रश्न किया, क्या हुआ है दोस्तों? क्या मेरी मदद से आप खुश नहीं हो? मोटू ने बताया कि एक विलेन जादूगर ने उनके जंगल को लूट लिया है। मैजिक जानवर ने फिर से अपनी जादुई शक्तियों का इस्तेमाल करके उन्हें उस जादूगर से लड़ने के लिए बढ़ाया। मोटू और पतलू ने मैजिक जानवर की मदद करके उस जादूगर को हरा दिया और अपने जंगल को वापस पाया। वे दोनों ने मैजिक जानवर को बधाई दी और उससे अपने जंगल को बचाने के लिए उसकी मदद करने के लिए धन्यवाद कहा। वे तीनों दोस्त बन गए और उनकी दोस्ती बहुत ही मजेदार और खुशनुमा बन गई। मैजिक जानवर ने उन्हें अपनी जादुई दुनिया में आमंत्रित किया और उनके साथ खेलने की बात कही। इस तरह मोटू और पतलू ने एक नई दोस्ती की शुरुआत की और उनके जीवन में जादुई जंगल का एक नया रंग लाया। वे अब हर दिन अपने ज।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.